Welcome to your stock my analysis series, जहां पर आप मुझे कमेंट में अपने स्टॉक का नाम बताते हो और मैं उसका प्रॉपर एनालिसिस करके आपके साथ शेयर करता हूं और हम उसमें देखने की कोशिश करते हैं कि रिसेंट में हमको कहां ट्रेड मिल सकता है और उस ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, हम कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ प्राइस एक्शन को यूज़ करके पूरा एनालिसिस करते हैं और उस ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं। सो अब यार बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को करते हैं हम स्टार्ट। सो, हम आ चुके हैं MMTC के मंथली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। आज की इस वीडियो की मुझे रिक्वेस्ट मिली है उजास शाह की तरफ से। तो एनालिसिस को स्टार्ट करते मैं बहुत सारी चीज़ें इसकी डिटेल में बताने वाला हूँ। इस स्टॉक का मैं डिटेल में एनालिसिस करूँगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। बहुत सारी लर्निंग आपको इस वीडियो में मिलने वाली और जो भी इस स्टॉक से रिलेटेड आपकी क्यूरी होगी सारी क्यूरी आपकी सोल्व होने वाली। तो एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देख सकते हो मैंने इसका मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट लगाया। सबसे पहले बड़े टाइम फ्रेम पर हम इसका एनालिसिस करेंगे, बाद में छोटे टाइम फ्रेम पर देखेंगे कि रिसेंट में हमारा क्या ट्रेड बन सकता है, उसका लॉजिक क्या है, राइट। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसका जो मैं लॉन्ग टर्म ट्रेंड की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो 2011 के आसपास जब इसका आईपीओ लिस्ट हुआ था 2010 में, और उसके बाद से देख सकते हो कंटिन्यूसली ये डाउन ट्रेंड में ही रहा है। काफ़ी अच्छी प्राइस बैंड पे ये जो है आईपीओ लिस्ट हुआ था बारह सौ साढ़े बारह सौ के आसपास, और उसके बाद से देख सकते हो लॉन्ग टर्म इसका मेजर ट्रेंड देखोगे तो काफ़ी डाउन ट्रेंड रहा है, काफ़ी लॉन्ग टाइम में काफ़ी अच्छी गिरावट हमको इसमें देखने को मिली। और 2013 के बाद देख सकते हो काफ़ी अच्छा एक स्टॉक था, उसके बाद से ये पेनी स्टॉक बन चुका है। 2013 के बाद देखोगे आप तो कंटिन्यूसली काफ़ी लॉन्ग टाइम से ये साइडवेज ही रहा है, जिसमें कोई मोमेंट हमको इसमें देखने को नहीं मिला है लॉन्ग टाइम में, ठीक है। और उसके बाद 2021 में देखोगे तो अभी हल्का हल्का हम थोड़ा सा बुलिश मोमेंटम हमको इसमें देखने को मिला। थोड़ा सा मैं इसको जूम इन करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर अगर आप देखोगे, ओके, तो यहाँ पर आप देखोगे तो हम अभी हमको थोड़ा सा इसमें मोमेंट होता हुआ नजर आ रहा है, तो इसलिए बहुत सारे रिटेलर्स अभी इंटरेस्ट इसमें दिखा रहे हैं कि क्या अभी हमको इसमें फ्रेश बाइंग करनी चाहिए, क्या करना चाहिए, सारा लॉजिक हम जानने वाले हैं, राइट। तो अब मेजर ट्रेंड आपने देख लिया कि काफ़ी लॉन्ग टाइम में काफ़ी बेरिश ट्रेंड था इसका काफ़ी टाइम से, और उसके बाद साइडवेज हुआ और फिलहाल थोड़ा सा एक बुलिश मोमेंटम देखने को मिला है हमको इसके अंदर। और उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर हमको थोड़ा सा मैं जूम इन और कर लेता हूँ। इसके अलावा अगर एक इंपॉर्टेंट बात मैं बताऊँ तो यहाँ पर रिसेंट में आप वॉल्यूम देखोगे तो हमको काफ़ी अच्छा वॉल्यूम हमको देखने को मिल रहा है। 2021 में जो भी लास्ट के कुछ मंथ आप देखोगे, लास्ट के एक डेढ़ साल से देखोगे तो काफ़ी हैवी हैवी वॉल्यूम के साथ यहाँ पर फ्रेश बाइंग हो रही है, यानी कि दो सौ सत्तर मिलियन के साथ यहाँ पर कोई मंथ है जो ट्रेड हुआ है। तो देख सकते हो कि इतना ज़्यादा वॉल्यूम आना यानी कि कोई बड़ी पार्टी अपना यहाँ पर पैसा लगा रही है, राइट। सिंपली हमको दिख रहा है कि इतना ज़्यादा वॉल्यूम तभी आएगा जब कोई बड़ी पार्टी यहाँ पर कोई म्यूचुअल फंड, कोई एच एन फंड, कोई भी बड़ी पार्टी यहाँ पर जब पैसा लगाएगी तभी हमको वो वॉल्यूम दिखाई देता है। इससे पहले आप वॉल्यूम देखोगे तो काफ़ी लो लो वॉल्यूम था, बीच में थोड़ा वॉल्यूम देखने को मिला, लेकिन मेजर वॉल्यूम हमको इतना खास नहीं देखने को मिला।
रिसेंट में हमको काफ़ी अच्छा वॉल्यूम भी देखने को मिला है। एंड then उसके अलावा मैं बात करूँ तो यहाँ पर प्राइस भी थोड़ा ऊपर की तरफ मूव करती जा रही, तो ये हमारे लिए थोड़ा सा अभी पॉजिटिव साइन हो जाता है इस स्टॉक के लिए, राइट। अब मैं इसके कुछ लेवल्स को मार्क करता हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है जो कि जहाँ पर अगर ब्रेकआउट होता है तो उसके बाद हमको एक शानदार रैली देखने को मिल सकती है, राइट। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट लेवल है एक ये वाला, ओके, 65 का अगर मैं बात करूं तो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। तो मैं यहाँ पर एक प्राइस मार्क नहीं करूंगा, एक थोड़ा सा जोन मार्क करूंगा। फिलहाल इसने लास्ट टाइम भी देख सकते हो 65 को हिट किया है और हिट करने के बाद हमको सेलिंग देखने को मिली। तो 65 से अगर मैं मेजर बात करूँ तो 70, ये पाँच रुपये का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल, राइट। 65 से 70 के आसपास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है, तो इसके बीच में आपको trading नहीं करनी है। अब कहाँ हमको एंट्री स्टॉप लॉस क्या होगा वो सारी चीज़ें मैं देखने वाला हूँ, राइट। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो फिलहाल अगर मैं बात करूँ तो लास्ट क्लोजिंग प्राइस दो हज़ार चौदह में आप देखोगे तो वो भी 65 के अराउंड ही थी, राइट, जहाँ पर मैं एक रेड एरो से यहाँ पर दिखा देता हूँ। और बीच में इसने एक बार और यहाँ पर इसने हिट करने की कोशिश की, लेकिन वहाँ पर हमको एक, एक बड़ी सी रिजेक्शन कैंडल हमको यहाँ पर देखने को मिल रही है। मंथली टाइम फ्रेम पर काफ़ी अच्छा रैली हुई, लेकिन वो सस्टेन नहीं कर पाई प्राइस। और रिसेंटली आप देखोगे तो इनिशियली अभी अभी आप देखोगे तो दो बार प्राइस ने यहाँ पर हिट किया 65 के लेवल को, और हिट करने के बाद दोनों बार हमको इसमें सेलिंग देखने को मिल रही है, राइट। अब हम चलते हैं इसके छोटे टाइम फ्रेम पर और वहाँ पर देखते हैं कि हमारा ट्रेड कैसे बन सकता है या फिर हमको लेना चाहिए या इग्नोर करना चाहिए, राइट। सो, अब हम आ चुके हैं इसके डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। अब मैं थोड़ा सा इन एरो को एडजस्ट कर लेता हूँ। ओके, सो यहाँ पर आप देखोगे तो मैं इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या हुआ है कि डेली टाइम फ्रेम पर आप सिंपली देख पाओगे कि नीचे से हमको एक शानदार रैली देखने को मिली है। एक पेनी स्टॉक से एक काफ़ी अच्छा स्टॉक बना है। अभी रिसेंटली आप देखोगे तो थोड़ा बुलिश मोमेंटम हमको इसमें देखने को मिला है। जैसे मैं आपको नीचे से दिखाऊँ प्राइस एक्शन से अगर हम सिंपली देखें तो प्राइस हमेशा ऊपर की तरफ मूव करती जा रही है, थोड़ा सा ये पॉजिटिव साइन है। उसके बाद देखो 65 का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल था जिसको इसने हिट किया इस लेवल के आसपास, और उसके बाद हमको थोड़ी सी सेलिंग देखने को मिली। अगेन प्राइस थोड़ा सा लो लो बनाना स्टार्ट किया, लेकिन फिर से उसने बाउंस बैक किया, यहाँ से कप पैटर्न थोड़ा सा बनाया और फिर से 65 को हिट करने के बाद रिसेंटली हमको अगेन सेलिंग देखने को मिल रही। कुछ इस टाइप का पैटर्न अभी तक हमको इसमें देखने को मिला है, राइट। तो मेजर इसका अगर मैं बात करूँ तो फिलहाल एक थोड़ा सा बुलिश मोमेंटम में स्टॉक ये चल रहा है, जहाँ पर काफ़ी अच्छी रैली इसमें होती हुई और नज़र आ रही है। और रिसेंटली आप देखोगे तो फिर से जब प्राइस ने 65 के लेवल को हिट करने की कोशिश की तो वहाँ पर आप वॉल्यूम देखोगे तो काफ़ी हेवी वॉल्यूम था। यहाँ पर देख सकते हो ये जो ग्रीन कैंडल आप देखने को मिल रही है ऊपर की तरफ और नीचे में वॉल्यूम देखोगे तो काफ़ी अच्छा वॉल्यूम था, लेकिन वो प्राइस अभी तक ब्रेकआउट नहीं ले पाई। इससे पहले भी आप यहाँ पर भी देखोगे तो यहाँ पर भी हमको जो प्राइस यहाँ से ये ऊपर की तरफ मूव कर रही तब नीचे में वॉल्यूम अच्छा देखने को मिला है। और यहाँ पर आप देखोगे ये जो रैली यहाँ पर हुई, अगेन ये जब ऊपर की तरफ मूव किया वॉल्यूम अच्छा था। ये ये सारी चीज़ें हमारे लिए एक पॉजिटिव साइन हो जाती है इस स्टॉक के लिए कि जब प्राइस ऊपर की तरफ मूव कर रही है तब वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, और जब प्राइस में रिट्रेसमेंट हो रहा है तब हमको तो वॉल्यूम में गिरावट देखने को मिल रही है, राइट। प्राइस में प्राइस में गिरावट के साथ वॉल्यूम में भी गिरावट देखने को मिल रहा है, तो ये थोड़ा सा पॉजिटिव साइन हो जाता है, राइट। I hope कि ये पॉइंट आप समझ चुके होंगे, काफ़ी सिंपल तरीके से मैंने समझाने की कोशिश की। अब मैं आपको तो और भी चीज़ें दिखा देता हूँ यहाँ पर।
सो, देखो अब यार अभी रिसेंटली अगर मैं बात करूँ तो प्राइस हम ऊपर की तरफ मूव करती जा रही है। हम सिंपली अगर मैं ट्रेंड लाइन को भी ड्रॉ करूँ, नीचे में एक जोन को क्रिएट करूँ और वो भी आप देखोगे तो प्राइस इसी के ऊपर शानदार सपोर्ट ले रही है, राइट। ये जो मैंने जोन क्रिएट किया है काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, प्राइस हमेशा इसके ऊपर सपोर्ट लेती जा रही है। रिसेंट में अगर मैं बात करूँ छोटे टाइम फ्रेम की तो यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी अच्छा सपोर्ट ले रही है। तो आप क्या कर सकते हो, या तो हो सकता है कि इस लेवल के आसपास बाय करो, यानी कि जैसे सपोर्ट लेवल है यहाँ पर, जैसे भी प्राइस ऑलमोस्ट सपोर्ट के आसपास खड़ी तो हो सकता है थोड़ा और सेलिंग देखने को मिले। और इस नीचे वाले जोन के आसपास जब भी प्राइस आए तो या तो हो सकता है आप यहाँ पर फ्रेश बाइंग करो, जैसे मैं कुछ ग्रीन एरो से और दिखा देता हूँ कि जब भी प्राइस ने इस नीचे वाली जो मैंने जोन क्रिएट किया या फिर एक ट्रेंड लाइन बोल सकते हो, इसके पास जब भी इसके पास आसपास आई है तो यहाँ पर अच्छा सपोर्ट लिया और सपोर्ट लेने के बाद थोड़ा सा बुलिश मोमेंटम इसने दिया है, राइट। तो फिलहाल मैं देखो तो ऊपर में एक अच्छा रिजेक्शन प्राइस लेके आई है, तो हो सकता है यहाँ से और भी सेलिंग देखने को मिल सकती है। तो इस जोन का अगर नीचे वाली जो लाइन मैंने दिखाई इसका अगर ब्रेकआउट होता है नीचे की तरफ तो आपको इसको इग्नोर करना है, अदरवाइज यहाँ से सपोर्ट लेकर एक बुलिश मोमेंटम प्राइस देती है तो वहाँ पर आप इसमें थोड़ी सी फ्रेश बाइंग कर सकते हो छोटी क्वांटिटी में। कुछ ज़्यादा खास इसमें अभी ट्रेड नहीं है, छोटी क्वांटिटी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मेजर ब्रेकआउट अभी हमको नहीं देखने को मिल रहा है, राइट। यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ है तो यहाँ पर देख सकते हो अभी सपोर्ट लेवल के आसपास ही ट्रेड कर रही, तो यहाँ से थोड़ा सा बुलिश मोमेंटम हमको देखने को मिल सकता है। अगेन 65 के लेवल को प्राइस टेस्ट कर सकती है, राइट राइट। अब यहाँ पर मैं देखो तो मेजर हमारी एंट्री होगी इस लेवल के ब्रेकआउट के बाद, जब प्राइस इस 65 के लेवल को ब्रेक करेगी, यानी कि मेजर ब्रेकआउट होगा 65 से लगाकर 70 के बाद, यानी कि अगर 70 का लेवल ब्रेक होता है और उसके बाद हमको एक शानदार रैली देखने को मिलती है, तब हम इसमें मेजर क्वांटिटी में एंट्री ले सकते हैं, थोड़ी अच्छी क्वांटिटी में, क्योंकि उसके बाद हमको एक अच्छी रैली देखने को मिल सक-, मिल सकती है, क्योंकि 3 से 4 बार प्राइस ऑलरेडी यहाँ पर देख सकते हो 65 के लेवल को यहाँ पर हिट कर चुकी है। तो जब तक 70 का लेवल ब्रेक नहीं होता है तब तक आपको मेजर क्वांटिटी में एंट्री नहीं लेनी है। छोटी क्वांटिटी में आप चाहो तो छोटा ट्रेड ले सकते हो, छोटे मोटे स्विंग ट्रेड, लेकिन उसका कुछ खास, खास आपको, अ, फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन मेजर आपका फ़ायदा होने वाला है जब प्राइस 70 के लेवल को ब्रेक करेगी। जैसे मैं अगेन आपको दिखा देता हूँ मंथली टाइम फ्रेम पर। अब यहाँ पर आप देखोगे जो मेजर ब्रेकआउट है वो 70 के ऊपर ही है, उससे पहले आपको ब्रेकआउट नहीं देखने को मिलेगा। 65 से 70 एक राउंड लेवल नंबर है, इसके बीच में जब इसके बीच में वो प्राइस हो तब आपको ट्रेड नहीं लेना है। 70 का लेवल ब्रेक होने दीजिए, अगर वो ब्रेक होता है तो हमको शानदार रैली देखने को मिलेगी, अदरवाइज हमको हैवी सेलिंग भी देखने को मिल सकती है, क्योंकि लास्ट टाइम भी ऐसा ही हुआ है, जैसे मैं आपको दिखाऊँ। ओके, सो यहाँ पर आप देखोगे, देखो यहाँ पर जब प्राइस ने 70 का लेवल हिट किया, मतलब 65 से 75 70 का के बीच में हिट किया, उसके बाद देखो वहाँ पर सपोर्ट, अ, सस्टेन नहीं कर पाई प्राइस, और फिर देखो सेलिंग हमको देखने को मिली, काफ़ी लॉन्ग टाइम तक सेलिंग में डाउन ट्रेंड में रहा स्टॉक। फिर अगेन जब प्राइस यहाँ पर हिट कर रही है तो अगेन थोड़ा सा अभी बुलिश मोमेंटम में है, लेकिन अगर यहाँ पर सस्टेन नहीं करेगी तो फिर लॉन्ग टाइम में हमको काफ़ी अच्छी सेलिंग अगेन ये डाउन ट्रेंड में जा सकता है और काफ़ी लॉन्ग टाइम तक यहाँ पर नीचे में ही प्राइस वेट करेगी, राइट। ये पॉइंट आप I hope कि आप समझ चुके होंगे। तो जब तक कि 70 का लेवल ब्रेक नहीं होता है तब तक आप इसमें कोई trading नहीं करनी है बड़े टाइम फ्रेम पर, क्योंकि आप इसमें फंस सकते हो। I hope कि ये पॉइंट आपका क्लियर हो चुका होगा। एक बार बस ये लेवल ब्रेक हो जाए उसके बाद आपको एक शानदार रैली इसमें देखने को मिल सकती है।
नहीं तो उससे पहले हमको सेलिंग, अच्छी खासी सेलिंग भी देखने को मिलेगी long time, right. I hope ये पॉइंट क्लियर हो चुका होगा। सो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे लेटेस्ट लॉजिकल trading वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें ताकि ऐसे एनालिसिस वीडियो आपसे मिस ना हो, टाइम पे इन सारी चीज़ों को देख पाओ और देखने के बाद सारी चीज़ों को एग्जीक्यूट कर पाओ। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे स्टॉक के साथ।